आज मैं पानी पूरी बनाती हूँ। इसको गोलगप्पा भी कहते हैं, वो भी मेरे स्टाइल से। अब किस बात की देरी, चलो चलते हैं पानी पूरी बनाने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my YouTube channel. उम्मीद है कि आप तमाम भी खैरियत से होंगे। पानी पूरी बनाने के लिए हम फर्स्ट पोटैटो को बॉईल कर लेते हैं। बिग साइज़ के दो पोटैटो लिए, इसको हम टू हाफ कट करके प्रेशर कुकर में डाल दिए। इसमें थोड़ा नमक डालकर 200 ml पानी ऐड करके इसका लिड क्लोज कर देते हैं। तीन विजिल के बाद हम इसको ओपन करेंगे। अब हम खट्टी मीठी चटनी बनाने के लिए एक बिग लेमन साइज़ में इमली उठाकर इसको पानी में डाल दिए और एक tablespoon sugar ऐड करें ही। इसमें ऐड करते ही half tablespoon red chilli powder. इसमें ऐड करते ही ज़ीरा पाउडर हाफ टी स्पून, हस्बे ज़रूरत नमक, और इसको हम बॉईल के लिए रख देते हैं। इसमें ऐड करते हैं हस्बे ज़रूरत नमक। बॉईल हो गया। अब हम इसको साइड में रखते हैं। अब हम Green Chutney बनाने के लिए हरा धनिया, और पुदीना का पत्ता, अदरक हाफ इंच, हस्बे ज़रूरत नमक और दो Green Chilly ऐड करते हैं। अब हम इसको फाइन पेस्ट बना लेते हैं। फाइन पेस्ट बना लिए। अब हम इसको एक बाउल में डालते हैं और मिक्सी में पानी डालकर भी वो पानी भी इसमें ऐड करते हैं। अब हम इसमें हाफ लीटर पानी ऐड करते हैं। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं।
इसमें ऐड करते हैं हाफ teaspoon Pepper Powder और इसमें हम ऐड करते हैं Chat Masala एक teaspoon. Chat Masala ऐड करने से ये बहुत ही टेस्टी से होगा। अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। जो हम खट्टी मीठी चटनी के लिए अमली बॉईल किए थे उसका पेस्ट हम बना लेते हैं। अच्छी तरह प्रेस करके इसमें से हम इसका जूस निकाल लेते हैं। अब हम जो पोटैटो बॉईल करने के लिए रखे थे उसको हम मैश कर दिए। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम इस पोटैटो में ऐड करते हैं टू Onion Chopped और इस पोटैटो में ऐड करते हैं half tablespoon Red Chilly Powder और इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लिए। अब हम इसमें ऐड करते हैं हरा धनिया ऐड करते हैं। अब हमारा पानी पूरी मसाला भी तैयार हो गया, खट्टी मीठी चटनी तैयार हो गया और Green Chutney भी तैयार से है। अब हम पूरी को तल लेते हैं। ये बाज़ार का से पूरी लेकर आए हैं। अब इसको हम फ्राई कर लिए। नेक्स्ट वीडियो में पूरी बनाने का मेथड भी मैं डालती हूँ। पूरी रेडी हो गया। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी होगा। ऑयल मीडियम लो फ्लेम पर रखकर हम इसको फ्राई करते हैं। इसी तरह हम तमाम पूरी को फ्राई करके उठा लेते हैं।
तमाम पूरी फ्राई कर लिए। देखिए ये पूरी कितना क्रिस्पी है। इसी तरह हम एक सुराख डालकर हम अरेंज कर लेते हैं। तमाम पूरी को सुराख डालकर अरेंज कर लिए। अब हम इसमें फिल करते हैं पोटैटो मसाला। तमाम पूरी में हम पोटैटो फिल कर लेते हैं। इस तरह से तमाम पूरी में फिल कर लिए। अब Green Chutney उसमें पूरी में डालते हैं। Green Chutney डालने के बाद खट्टी मीठी चटनी भी हम इसमें ऐड करते हैं। तमाम पूरी में हम पोटैटो मसाला, खट्टी मीठी चटनी, Green Chutney सब डालकर फिल कर दिए। Pani Puri तैयार हो गया। आप भी ज़रूर से ट्राई करें और गार्निश करते ही Onion Chopped और हरा धनिया से। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करें, कमेंट करें, अपनी दुआओं में मुझे याद करें। इंशाअल्लाह एक न्यू रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।